तो अपने हाथ उठाओ, मैं किसी और से कहूं, वन्ना मैं फुद ही अपनी बेटी का रिष्टा ढूनुगा देखो शेर खान जी, तुम्हारी बेटी का जहां भी मैंने रिष्टा लगाया, वहां मेरी बेज़ती हुई है अब आप ही बताओ, कौन होगा ऐसा लड़का, जो अपने सर पे रोज पांच जूते लगवाएगा, आप ही बताओ हाँ, मैंने देखा है, मेरी अम्मी मेरे अब्ब को आज तक रोज पांच जूते मारती है, और मेरी भी यही जिद है मैं उसी लड़के से शादी करूँगी, जो रोज मेरे पांच जूते खाए तू चिंता मत कर बेटी, ऐसे लड़के बहुत मिलेंगे, इने नहीं मिलेंगे, बगर मुझे मिलेंगे, कराओंगी ऐसे ही लड़के से अरी मान जा खुदा की बंदी, तेरी तो बीत की, मेरी बुढ़ाते में क्यों इचत्खरा करवा रही है देखो शेरखान जी, मैंने भी बहुत शादियां कराई हैं, भाई पहली शादी देख रहा हूँ, बड़ी अजी, भाई मैं तो चना, जैसे तुमारे मन में आये, ऐसे करना, खुदा हाफिस देखा, जिससे भी मैंने कहा, सबने हाथ उठा दिये आप कुद नहीं जा सकते हैं, अपनी बैटी के लिए है, ठीक है, जाओंगा, करा ले मेरे पूरे इलाके में बेजती, कोई कसर छोड़ मत दियो अम्मी, लाओ दसर पे दो, मुझे गोल कप्पे खाने जाना है, बेटी, तेरी उम्र गोल कप्पे खाने की नहीं है, अगर जाना है, तो अपनी अम्मी के साथ जाना, क्यों, क्या डर है, कुछ अलग रहे के अभी इससे सीखना दो, सीखा, भूब सीखा, बाद में दुख तुझे ही निकलेंगे, फिर मेरे समध मना कही हो, ले, जा, गोल कप्पे खा क्या, जा, जा, बेटा, जा, बेटा, जा, बाद का रख दिर लड़की पूरी, मेरा मतलब यह, कि मुझे भी खाने, तो जाओ, खाओ, पागल कहीं के, मैं खाता लिए, मगर उनुकरा, दोनको खिलाओंगा, जाओ, खाओ, पांच रुपे हो गई, भाई, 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 गोल कप्पे खिला ना, कितने के खिलाओं जी, भाई साब मुझे था चार खिला दो, बाग्ये जितना खाई से खिला दो, खिलाओंगे, बाई भाई खिलाओंगे, अधितना नेया होगा, भाई मेठा मत्णा अभी खोली, भाई तुकान, पूरा डूबा होले हूँ अराम से वाल गदा पूरा डूबा होता है पत्परिस येलो जी आप भी पूरा डूबा होले हूँ अर्वाइब दो भाईया मैडम आप खुले पैसे है या मैं दे हूँ मैं अबने आप दे दूंगी आप जाईए चलिए ठीक है मैं जा रहे हूँ मेरा नाम श्यक्षिल्ली है बाईया आप कितने पैसे हुए पैस रुपे हुए जी मैंने तो पांच कही खाए है पांच के जो आपके मिया खाके गए मिया मिया होंगे तेरी बेहन के मैं तो उसका मेनी को जानती भी नहीं हूँ और मैंनी देने वाली पैसे वैसे मैडम पैसे आप ही दे के जाओगे मैडम जब वे पूछ रहे थे पैसे मैं दे दूँगा तो आपने पैसे देने नहीं दिये उन्हें के मैं अपने आप दे दूँगी पैसे तो पैसे मैडम मैं आप ही से लूँगा अगर नहीं दिये तो ये जाने नहीं देगा उस हरामजादे से तो बदला ले नहीं है क्या नाम बताये था हाँ शेख शिली ये लिजी आपके पैसे ठीक है जी अरे यामीन अरे कहा गए तुम सब लोग मामू क्या बात है क्या कर रहा थे तुम कुछ नहीं मामू खाना खा रहे थे खाना खा लिया? हाँ मामू अच्छा ला मुझे भी दे दे थे मैं भी खा ले था अरे सेख शिली भाई तुम कहा गए थे मैं सारे में ढूंड या तुम्में वह चला क्या था ऐसी भूमने के लिए मामू ये मेरा दोस्त है मेरे गाउं का है ये परिशान है बहुत मैं इसे अपने साथ लिया आया अच्छा क्या नामे विटा तुमारा? मामू मेरा नाम शेख चिल्ली है शेख चिल्ली मामू तुम दुनिया की साधी कराओ मामू तुम्हे लोग साधी खान गहें मेरे दोस्त की भी साधी करादो शाधी करेगा? मामू मामू मेरे साधी करादो मामू मामू तुम कितने अच्छे हो मामू तुमारी चिकल मेरे यम्मी से मिलती है मेरे अपू से मिलती है मुझे छोड़ तो सही जबी तो कराऊंगा तेरी शादी चल तुझे एक लड़की बता हूं मैं लड़की मामु बता हूं लड़की तो है वड़ी सुंदर है लेकिन उसकी शर्थ है उसका पापड़ा शरीफ है और उसकी मां और बेटी एक नमबर की शैताने दोनों सहताने मामु यह बात तो सोचने वाली है मामु ऑल्भाई शर्थ है मामु शर्थ अगर तु शर्थ जेल जा तो सिर्फ जै landlord कराओंगा तेरी मामो मैं हर सार जहेल जाए मैं जोड़ में फूच जाबा इन गवा जोड़ Ian नहीं है जोड़ में कूड़ने जरत नहीं है जोड़ से खतरनाक सर्थ है क्यों नहीं समगरूर लड़की शादी इस शेकचिली से करा देता हूं अपना बांजा बता के इस पे जूत भी पड़ेंगा तो कोई फरक ने पड़ेगा अगर इसने उल्टा कर दिया तो पल्ले बल् मैं सोच रहा हूं बेटा कि इसकी शादी कराए देता हूं अब तू शर्त से ले शर्त बता दो मामू देख उसकी शर्त ये है उस लड़की से जो लड़का शादी करेगा सुबह को उठके पांच जूत रोज उसके सर में मारेगी ये कोई बात हुई इससे अच्छा तो अधाओ मामू जे हो नहीं मामू जो और आखराहुए जो लहं इसकी स्की किने हिए बात कर लेकर हो लाओ अर दो क्यालू प्राइता हुई अजाओ दिए कला दा सुछभाइं। आज को रस दो को बुलाया है अपने ? अजय बुलाया के भाई ? इस घोटाएं को अझे भी आए है ? भाई सलेम को देखने के लिए है ? अरे सलेम आज अज आबाई कहा है ? सलाव अलेकुम बाई को बाता देभ खो भाई ! अब आई देख्था लड़का हाँ लड़का तो अच्छा है अमें पसंद भी है और मेरी एक सरत है अच्छा बताओ पर नेरी लड़की लड़की जा पांच जूत रोज मारा करें तो बारा यह वाई इस तो सम्झानी मैं मैं यह कह रहा था कि मेरी लड़की है ना अच्छा वो तुमारे लड़के का पांच जूत रोज मारा करेंगी मतलब तेरी लड़की मारे लड़के का जूत मारेंगी आरो यह वाईत है अच्ता करना किमेल देंग कुड़की है ज्यारा वाणब अगट जिए मजिंग है यारद आंख है जड़कि पांए जाह आंट भी Mr. अबू अब हमें ऐसे बिटते रहेंगे देख में तू अपनी जीप छोड़ दे मैं दस जगे होके आया हूँ जहां पर भी जाता हूँ लोग मेरी बीजती करके मुझे भगा देते हैं तो आप तो भश्राई छेद दिया अबू मैं तो अम्मी की बात मानूंगी तुम्हें पता है अम्मी रोज तुम्हेरे पांच जुथे मारती है टाम तक देखते भी नहीं हो बेटी हमारी बात तो पुरानी हो गई तुझे गाओं में सब बत्तमीज गहते हैं मैं तो अल्ला से ये दुआ करूँगा कि मेरे जैसी बीवी उपर वाला दुस्मन को भी न दे क्या कह रहे हो? मेरे सब सुन लिया है लड़की क्या पखाड़े पढ़ा रहे हो? हमने जो कह दिया वो कह दिया चाहे लड़का कभी मिले Assalamualikum Shere Khan वै Shere Khan जी मैं इसनी आया था हुमारा को आपको मैं आपको ये बताने आया हूँ कि आपकी लड़की लिए लड़का मिल गया है सच शादी खान जी शादी जल्दी करा दो मैंने कहती थी ऐसा लड़का जरूर मिलेगा कुछ तो बता उसके गाओं का नाम क्या है दूर का नहीं है मेरे अपने खुद का भाण जा है नाम है उसका शेख चिल्ली बहुत सुन्दा लड़का है आप पांच तो क्या उसको रोज 6 जूते मार लेना कहीं ये वही तो नहीं जो मेरे पैसो से गोलकपे खा गया था चाचे जन कहीं ये वही तो नहीं जिसकी पतली सी डाड़ी है और वो कच्छा पैन के घूमता है हाँ हाँ वही तो है मगर तुम कहे जानती हो बेटी उसे तो मेरा नामी रुक्साना नहीं हां हां कर दूँ, क्या सोच रही है हां अमनी, हां कर दो अब ज़ल्दी शादी करादो मेरी मुझे बदला भी तो लेना है हां, हां कर दी, कर निका करादो ठीक है जी, कराए देता हूं लेकिन उस लडगे के एक शर्थ है उसे जहेज चाहिए और जहेज में कुछ सामान चाहिए वो मैं आपको बताए देता हूँ उसको जहेज में एक मुर्गी, एक पूसल, एक छाज, यानि के शूप और एक खालिक का नस्तर चाहिए हमें सम्मन्जूर है साधी खान जी अगर आपको सब मन्जूर है तो मैं चलता हूँ, अब आप लोग शादी के तैयारी करो, अच्छा सनौ आलेकूँ बेटी तेरे नसीब होता अच्छा, अच्छा, मैं पता तो जब लगेगा जब शादी हो जाएगी अरे तू चुप रहे है वै सालमू, आज तू भी खेत बनी गया हरामी अज चुप्ती है, अभी तो चुप्ती कर लें देगरो सेख भाई, अब तो मामू तुमारी साधी करा देंगे, फिर तो साथ साथ रिया करेंगे साथ साथ तो रहेंगे, जो औरत अपने शोहर को पांच जूत रोज मारेगी हैं, इनके कितनी बदनामी होगी, इनके साथ साथ हमारी कितनी बदनामी होगी बावी, तुम जिंदा मत करो, मैंने भी साली का हीरन ना बनाया, तो मेरा विनाम शेक चिली नहीं बस एक बार मामू, मेरी सर्थ पूरी करवाद है, फिर मैं न जानी हाँ, क्यों सलमू, सही बात है बेटा रे, तेरी एक एक चीज मिलेगी, बस आगे तू जान के तू आगे क्या करेगा हमने तो कभी नहीं सुना, जो पांच जूत रोज अपने पती के मारे, या अल्ला, कैसा जमाना आगे आगे आ ये थीक है, ठीक है, भोने देजो हो रहा, तू खाना बना चल का है, भुछ लगी है, अभी आते हम, जलो सेजी चलो चलो, जलो गूँख आते है मामा ले कुछ कमरी देदी अबे शाद हीगे, छै दिन रागा है, तैयारी भी करनी है अब तु बेड़ा बेड़ा मुग आटकोट वकड़ देगा जल पाने लेगा पता नहीं क्या होगा शेक चिल्ले का और कैसे हो भाईजान कैसे चल ला है काम दाप पहले वाला दा काम भाईजान बंद कर दिया अब एक नया टीवी काम चालो रहा है देखते हैं उपव देगा वाले कैसे करता ऐ ठीक हैं भाईजान आप भी ठीक हो कैसे घड़े हो यहां पर खड़े क्या हैं यहां खड़े क्या हैं रिस्ता तो प После च시क 확 भाइजिया टेया death ऐसे रिस्ता था बड़ा बिजिती वाला, लेकिन मेरे अब्बूने सालों को मार मार के बगाया। आई जान, मैंने भी साली को सबक ना सिखा है ना, तो मेरा भी नाम शेक्षिली नहीं। तुम क्या सबक सिखा होगे, जब पांच उत्ते रोज पड़ेंगे ना, तो गाओं का सर भी सरम के मारे जुक जाएगा। गाओं का सर जुकेगा या उठेगा, ये तो वक्त बतलाएगा। देखो जी, तुमने पहली वार अच्छा काम किया है, मेरी रुखसाना को अच्छा शोहर दिला कर, तुम कितने अच्छे हो। अच्छा तुम्हें पहले भी था, पर तुम मा बेटियों ने छोड़ा कहा। अम्मी एक बात और, उन्होंने तो देहेज भी निमांगा, अब बुतो बहुत सारा समान देने से बच गे। अच्छा, जा रहा हूँ, देहेज का समानी देखा हूँआ। भेर खान जी, काजी जी नहीं आए। काजी जी कहीं बार गए हुए है, मैंने लड़का भी जबा। बार गए हुए? यामीन भाई, तुम ते करता है निका, मामू भी पढ़ाते हैं। हाँ, मामू पढ़ादेंगे निका। मामू बढाता हैं तो मामू को बुला लो ठीक है, मैं भी बलाता कूँ। मामू। आ मामू। आ मामू। आ मामू आ उनिका पढ़ादा, वार हो रही है। बदा नहीं तर लुदान भूमते रहे aims मामू आजाएंगे आजाएंगे तस्तित है असलाम अलेकुम अब कैसे चीख रहा है अधिका बढ़ाने कह रहे हैं मामू निका पढ़ा दो सेख चिलिगा अब ये निका भी मुझे पढ़ाना पढ़ेगा तुम पढ़ा दे नहीं है ला इलाहा इलाला ला इलाहा इलाला मुहम्मद रर्सूल उलाह मैं गवाई देता हूँ मैं गवाई देता हूँ और मुहम्मद अल्ला के सचे प्यारे रसूल हैं अब पढ़ो अब पढ़ो शेक चिली वल्द जलाल अद्दीन तुम्हारे निका में रुखसाना बेगम वल्द शेर खान तो हजार सिक्का राजल वक्त बिना नाम नफके के पांच उते सुबा को क्या तुम्हें कुबूल है? हाँ जी मैं कबूल करता हूँ शाबाज खड़ो के सलाम करो वालेकुम सब को जल में यहां बैठो जी पांच जूते रोज लगा करेंगे कबूल है खामाश चे बड़ गण्यों बाट केज़े छे मार ले मुझे कभूल है बाई ये क्या पांच उते रोज निकाम है ये तो हमने पहली दफ़ा सुना है अजी गार क्या मंगानी मैं तो यह कह रहा था घोड़ा पुक्की मंगा लो हमारा दामात घोड़ा पुक्की में जाएगा घोड़ा पुक्की ठीक है घोड़ा पुकी ठीक हैं गाबना घोड़ा फुक्की महला और वो बता कि हमारे जहेस का सामान नौन का नौन काई रखाई एक भी सामान करने वाला किंद नहीं इसे दिखिआ थिक है तो आ जाऊ आँ आप तैयारी करो मुर्गी मुसल चाज भी यार वो करश्तर भी कहां गाई शेर खान जी यह सामान निलाए यह ठीक अब हूं बैट जाओं प्येटे की जाल यह सही है खुले में चलें के जाली यह विन भाई बैट जा चल रहा है लुम तुभी बैट लाओ लेवाई यह पकड़ यह भी पकड़ मुर्खी कहां अच्छा इसमें मुर्गी पहले चाहिए है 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 ठीक है ठीक है है इसे रख दो ठीक है जी तो तुम्हें एक काम करो लड़की को ले आओ जाओ समाल लिया है वेगम को लाए नहीं क्यूंद्धू कॉंद्धू अच्छा आइड कि मुद्धू इसमें जाएगी गुगगी में बड़े शरम की बात है अच्छा, अर जो तुम मा बेटी करती हो बड़ी इज़त की बात है अम्मी अम्मी अपू अच्छा थो शेरखान जी अच्छा परदान जी बड़ती सद्धी होगी हो तो मा आपकर जो ना अजी बस आपकी बच्ची को अपनी बच्ची बना के लिए जा रहा है अच्छा चीक, माम, बेठी लो चला बेठे जो, बेठे जाओ बेठे जो लो